नमस्कार दोस्तों, 8 PM में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि जल्दी का काम शैतान का होता है। हमारे कुछ सरपंच बनने के इच्छुक उम्मीदवारों को अगर हार्ट अटैक आ जाता 22 सितंबर की तारीख सुनकर, तो इसकी जिम्मेदारी किसकी होती। इसलिए मैं सही सही सूचनाएं हमेशा आपको डालता हूं और फिलहाल की सही सूचना ये है कि 8 तारीख को हाई कोर्ट में सुनवाई की तिथि वही जो पहले थी वो मुकर्रर हो गई थी। 2 दिन पहले मैंने आपको बताया था कि ये जो 22 सितंबर की तारीख हाई कोर्ट की जो दिखाई जा रही है ये सही नहीं है, ये एक ह्यूमन एरर थी, एक मिस्टेक्स थी जो हाई कोर्ट के कर्मचारियों से हुई थी और इसको अब सुधार लिया गया है। हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। ये दीपकर्ण दलाल जी का केस नंबर है 1196/2021। मैंने उनसे बात भी करी है, पुष्टि भी कर ली है इसकी, ये बिल्कुल सही है और इसको रिवाइज कर दिया गया है। तो हाई कोर्ट में जो आपके केस की जो सुनवाई है वो 8 तारीख को ही होगी। 8 तारीख को इस बारे में फैसला होगा। बहस हो सकती है कि आ, सरकार पुराने एक्ट पे कराएगी या नए एक्ट पे उसको हाई कोर्ट आदेश देती है। लेकिन फिलहाल की सबसे बड़ी और ज़रूरी खबर यह है कि 8 तारीख को जो सुनवाई मुकर्रर हाई कोर्ट ने कर रखी थी, जिसको 22 सितंबर एक बार वेबसाइट पे अपडेट हो गई थी, उसकी वजह से बहुत गड़बड़ हो गई, बहुत लोग परेशान रहे और बहुत सारे यूट्यूब चैनल खंगाल मारे उन्होंने। तो अब मैं आपको बता दूं कि ये तिथि जिस जैसे पहले वीडियो मैंने आपको डाला था उसमें बताया था कि जल्दी नहीं करनी चाहिए सूचनाओं में, क्योंकि जल्दबाजी में इंसान गलतियां करता है। हाई कोर्ट के कर्मचारियों ने भी जल्दबाजी में एक गलती की, फिर कुछ यूट्यूब के साथियों ने गलती की और उसको फटाफट आपके पास खबर पहुंचाने के चक्कर में गलत खबर दे दी। लेकिन मैंने फिर सर्च किया और सर्च करने के बाद जो तथ्य थे वो आपके सामने लेकर आया हूं और आज शायद एक बड़े अखबार में भी इसको लेकर खबर छाप दी गई है जो सही नहीं है। तो 8 तारीख ये डेट मुकर्रर हो गई है। 8 February को हाई कोर्ट में पंचायत चुनाव के संदर्भ में जो सुनवाई होनी थी वो होगी। और 8 तारीख को कोर्ट में क्या हुआ है, कोर्ट में इस बारे में क्या नया अपडेट है, इसको जानने के लिए आप haribhoomi tv को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, ताकि नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाए। एडवोकेट दीपकर्ण दलाल जी हमेशा हमारे साथ जुड़ते हैं और Punjab and Haryana High Court में इस केस में जो भी स्टेटस होता है उसकी ताज़ा तरीन जानकारियाँ, मुकम्मल जानकारियाँ और सही जानकारियाँ आप तक पहुंचती रहे, यही हमारी कोशिश है। इसलिए रिलायबल सोर्सेज पर भरोसा करें, अच्छे सोर्सेज पर भरोसा करें जो आपको फेक खबरें ना पहुंचाएं। फेक खबरें आपका बहुत नुकसान करती हैं, रूमर्स फैलते हैं। तो 8 तारीख फिक्स कर लीजिए, हाई कोर्ट में 8 तारीख फिक्स हो गई है, सुनवाई होगी ही। शुक्रिया दोस्तों, नमस्कार।